हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रतिभा, Kanpur किचन डॉट कॉम में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे अमरूद से बहुत ही टेस्टी चटपटी सी रेसिपी जो कि पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के अमरूद लिए हुए हैं और इसमें अमरूद जो चाहिए होते हैं वो हल्के कच्चे होने चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा पके हुए अमरूद हमें नहीं लेना है। अमरूद को हमने पानी से अच्छे से धो लिया हुआ है। आप देख सकते हैं जो अमरूद है वो हल्के से ग्रीन कलर के हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसे इस तरह से बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे हमें ग्रेट करना है, हमें इसके बीज नहीं ग्रेट करने हैं। आप चाहें तो इसे काट करके बीज हटा के ग्रेट कर सकते हैं, बट मुझे इस तरीके से बहुत ईजी लगता है। ऐसे ग्रेट करते जाइए और ये जो बीज हैं इन्हें आप हटा दीजिए। तो इसी तरह से हमने चारों अमरूद को अच्छे से ग्रेट करके रेडी कर लिया हुआ है। आप चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर हमने एक मिक्सर जार लिया हुआ है, इसमें हम डालेंगे थोड़े से धनिया के पत्ते, चार से पाँच हरी मिर्ची डालेंगे, आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे छील के छोटे टुकड़े में काट के डाला हुआ है, आधा नींबू का रस डाल देंगे, खटास अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब ये जो हमने अमरूद का जो पल्प निकाल के रखा हुआ है ग्रेट करके, वो हम इसमें दो चम्मच डालेंगे। बस दो चम्मच ही डालना है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और आधा चम्मच डाल देंगे चाट मसाला पाउडर। अब ढक्कन लगा करके हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो एकदम बढ़िया से ग्राइंड कर लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से इसे ग्राइंड कर लिया हुआ है। ये चटनी जैसी बन गई है। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा और महीन ग्राइंड कर सकते हैं। क्वांटिटी कम होने की वजह से ये बहुत ज़्यादा महीन तो नहीं हुआ है, बट जो है ठीक है। इसके बाद अब हम क्या करेंगे कि ये जो चटनी है इसे हम ग्रेट किए हुए अमरूद में ऐसे मिक्स कर देंगे। ये देखिए, ऐसे डाल दीजिए और एक स्पून से हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो अमरूद के जो लच्छे हैं वो भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, यानी कि बाइंड हो जाएंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स करके तैयार कर लिया हुआ है। अब मैंने यहाँ पर चार ब्रेड की स्लाइस ली हुई है, इसमें ये चटनी हम ऐसे लगा देंगे। तो पूरे ब्रेड में अच्छी क्वांटिटी में लगाइएगा, इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही अमेजिंग लगता है। आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे। ये देखिए, ऐसे इसमें लगा दीजिए। पूरी ब्रेड में अच्छे से लगाना है। आप चाहें तो पहले इसमें थोड़ा सा बटर भी लगा सकते हैं, बट मैं इसे बहुत ही कम ऑयल या बटर में बनाना चाह रही हूँ, इसलिए मैंने नहीं लगाया हुआ है। ये देखिए, एक हमने ऐसे बना लिया, ऐसे ही हम ये दूसरा भी बना लेंगे। तो यहाँ पर इसमें भी मैंने अच्छे से चटनी लगा दी हुई है।
अब इसे भी हम ऐसे कवर कर देंगे। आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही तवे में हल्का सा पका सकते हैं, बट हम क्या करेंगे कि इसमें इस तरह से आलू की स्लाइस लगा देंगे। आप आलू की लगा सकते हैं, पनीर की लगा सकते हैं, या सिंपल प्याज टमाटर की भी लगा देंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगी। थोड़ा सा इसके ऊपर डाल देंगे लाल मिर्ची का पाउडर और थोड़ा सा डाल देंगे चाट मसाला पाउडर। ये देखिए ऐसे लगा दीजिए और फिर से हम इसे ऐसे कवर करेंगे दूसरी ब्रेड से। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर गैस में हमने एक तवा गरम होने के लिए रखा हुआ है। थोड़ा सा हम इसमें घी लगाएंगे, बहुत ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है। नॉनस्टिक तवा में बना रहे हैं तो चाहें तो ऐसे ही पका सकते हैं। ये देखिए दूसरी साइड से भी हमने इसमें घी लगा दिया हुआ है। इस तरह से स्पून से हम इसे हल्का सा दबा देंगे ताकि जो स्टफिंग है वो अंदर अच्छे से दब जाए। ये देखिए जब ये एक साइड से हल्का सा पक जाएगा हम इसे टर्न कर देंगे और दूसरी साइड से भी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे सेक लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा जो नाश्ता है बनके तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है और ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो अगर आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आई हो, अमरूद की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।